आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। चैनल पर 2 मिलियन सब्सक्राइबर की फैमिली कंप्लीट हो चुकी है। आप सभी के बिना ये संभव नहीं था। आपने बहुत सारा प्यार दिया मुझे, इतना प्यार करने के लिए बहुत बहुत सहृदय धन्यवाद, शुभकामनाएं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे लिवर डैमेज होने के कुछ संकेत। अगर आपका लिवर वीक है या फिर आपका लिवर हेल्दी है, अगर आपको कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है और आप जानना चाहते हैं कि लिवर खराब होने पर ऐसे कौन से कौन से संकेत देता है, तो ये वीडियो पूरा जरूर देखिए और समझिए कैसे आपका लिवर 90 दिन पहले ही आपको लक्षण संकेत जिससे आप कई सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो लिवर खराब होने से पहले ऐसे कौन से संकेत मिलते हैं और समझेंगे कैसे आप लिवर को हेल्दी रख सकते हैं, कैसे आप लिवर को डैमेज होने से बचा सकते हैं। जिनका लिवर डैमेज है, कमजोर है, वीक है, वो इस वीडियो को बड़े ध्यान से समझिए, और जिनका लिवर हेल्दी है, जिनको किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है, वो फ्यूचर के लिए इस वीडियो को सबसे ज्यादा ध्यान से देखिए। इस तरह के लक्षण उनको मिलते हैं और ध्यान नहीं देते हैं तो लिवर उनका डैमेज हो सकता है। चलिए, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा लिवर खराब होने के कुछ ऐसे संकेत जिन्हें समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को बिना किसी देरी के लिए। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव और ट्रस्टेड वीडियोज हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती है। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां हम छोटे-छोटे वीडियोज में कई सारी वीडियोज, जानकारियां अपलोड करते हैं। फेसबुक पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ऐसे कौन से संकेत हैं जो लिवर खराब होने पर हमें देता है। सबसे पहला संकेत होता है अगर आपको गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम है, अगर आपको बहुत ज्यादा कब्ज बनता है, पेट खराब रहता है, फ्लैचुएंस होता है, ये कॉमन ऐसा लक्षण है जो फैटी लिवर होने का या लिवर में सूजन होने का एक ऐसी सिम्टम्स है जो आपको बहुत पहले मिलना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन आप ध्यान नहीं देते हैं। अगर आपको इस तरह के कोई सिम्टम्स है, किसी को गैस बनना, किसी को फ्लैचुएंस होना, किसी को बहुत ज्यादा कॉन्स्टिपेशन, कब्ज रहना, किसी को बार-बार दस्त लगना या कभी-कभी कॉन्स्टिपेशन होना और बहुत ज्यादा खट्टी डकारें आना, एसिडिटी बहुत ज्यादा बनना, एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम होना, ये कुछ ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो इंडिकेट करते हैं कि लिवर वीक हो सकता है या लिवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है या फिर आपको इंटेस्टाइन से रिलेटेड, आंतों से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर इस तरह का कोई सिम्टम्स है तो अपने नजदीकी डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करिए और लिवर के टेस्ट जरूर कराइए। दूसरा लक्षण होता है दोस्तों, भूख नहीं लगना। अगर किसी को भूख नहीं लगती है, थोड़ा बहुत खाना खाया उसके बाद में आपकी इच्छा नहीं करती है, खाना रखा है सामने, अच्छे से अच्छा खाना रखा है, लेकिन सब कुछ रखा हुआ है, उसके बावजूद भी आपकी इच्छा नहीं होती है, थोड़ा बहुत खाने के बाद आपकी इच्छा नहीं होती है खाना खाने की, तो ये ऐसा लक्षण है जो लिवर की प्रॉब्लम में आपको देखने को मिल सकता है। इजिप्ट में एक रिसर्च होती है किसी अन्य बीमारी के लिए, लेकिन उसमें पता ये लग जाता है कि जिनको भी नींद की प्रॉब्लम होती है, जो नींद अच्छे से नहीं लेते हैं या जिनकी प्रॉपर नींद नहीं है या प्रॉपर तरीके से सो नहीं पाते हैं या जानबूझकर सोते नहीं हैं, या कई लोग होते हैं जिनके पास काम ज्यादा होता है, लोड ज्यादा होता है, इसलिए नहीं सो पाते, तो ऐसे कई लोगों को liver से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है प्रॉपर 6 से 7 घंटे, 6 से 8 घंटे की जो नींद है प्रॉपर तरीके से लेने की कोशिश करिए, या फिर आप अपने हेल्थ को मेंटेन करिए, उसी तरीके से ढालिए जिस तरीके से अगर आप 4 घंटे की नींद लेते हैं या फिर आप 5 घंटे की लेते हैं तो दिन में भी आप उसी तरीके से मैप करिए और अपनी हेल्थ को फिट रखिए। तीसरा लक्षण, अगर किसी को बार-बार पीलिया होता है, अगर आपको बार-बार लग रहा है कि मुझे पीलिया कई दिनों से हो रहा है, आपके आसपास ऐसे फ्रेंड्स हैं, आपके परिवार में है कोई जिनको बार-बार पीलिया होता है, तो ऐसी सिचुएशन में आपको ध्यान क्या रखना है, उनको देखिए ये पीलिया जो हो रहा है कितने टाइम ड्यूरेशन में रिपीट हो रहा है, रिकरेंट हो रहा है। तो अगर साल में 1-2 बार पीलिया हो रहा है तो आप ध्यान रखिए कि लिवर डैमेज होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, क्योंकि जब भी लिवर डैमेज होता है और जब हम ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं और लिवर जब पूरे तरीके से डैमेज होता है, सिरोसिस ऑफ लिवर होता है, कम से कम 40-50 लाख रुपए का खर्चा होता है जिसको आम आदमी नहीं झेल सकता, बहुत बड़ा खर्चा होता है। तो सबसे बढ़िया चीज यही है कि आप लिवर को डैमेज होने से बचा लीजिए। ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं कई सारे ऐसे संकेत आपको बता रहा हूं जो लिवर खराब होने के आसपास, लिवर खराब होने से पहले ही आपको थोड़ा-थोड़ा सिम्टम्स मिलना स्टार्ट हो जाता है। अगर आप इन्हें समझ लें तो आप लिवर को बचा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों चौथा लक्षण होता है, किसी को अगर मेमोरी लॉस हो रहा है, किसी की मेमोरी वीक हो रही है, अगर आपने कोई चीज आज यहाँ रखी है, आप 1 घंटे बाद भूल गए, 10 मिनट बाद भूल गए, 5 मिनट बाद भूल गए कि हमने वो चीज रखी कहाँ और फिर वो नहीं मिल रही, या तो थोड़ी बहुत देर बाद मिल जाता है तो ठीक है, लेकिन मिल ही नहीं रही है तो आप समझ लीजिए कि आपका मेमोरी वीक हो रहा है। और अगर जब मेमोरी वीक होता है तो कई लोगों में ऐसा देखा गया है कि लिवर थोड़ा सा वीक हो सकता है या लिवर से रिलेटेड उनको कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको ध्यान रखना है। पांचवा संकेत होता है अगर किसी का वजन एकदम से गिर रहा है। आपने देखा होगा कई लोग होते हैं, आपने देखा एक महीने पहले बढ़िया 50 किलो 60 किलो वजन था, लेकिन आज हम देख रहे हैं एक महीने बाद तो उनका वजन रह गया 35 किलो 40 किलो। ऐसे कई लोग होते हैं। तो ऐसे लोगों में भी हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि उनको लिवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये संकेत हो सकता है कि लिवर हमारा डैमेज हो या लिवर हमारा कमजोर हो गया हो। और इसी तरीके से अगर किसी का एकदम से बढ़ जाता है वजन, तब भी हमें ध्यान रखना है कि जब वजन एकदम से बढ़ता है तब भी लिवर आपका कमजोर या लिवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको हो सकती है, संकेत होता है। सिक्स्थ साइन होता है दोस्तों ईचिंग होना शरीर पे। अगर आपको लगातार स्किन पर ईचिंग हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन आज यहाँ हो रही है, कल यहाँ हो रही है, पूरे शरीर पे आपको ईचिंग हो रही है, खुजली होती है, तो आपको ध्यान रखना है किसी भी प्रकार की कोई बीमारी नहीं है लेकिन आपको ईचिंग फिर भी हो रहा है, तो आप ध्यान रखिएगा, डॉक्टर से जरूर मिलिए, कंसल्ट करिए। ये liver के प्रॉब्लम्स में भी होता है। सातवां संकेत होता है किसी व्यक्ति के जो हथेलियां हैं अचानक से रेड हो जाए, किसी का रेड हो जाए प्रॉपर तरीके से और कोई और बीमारी नहीं है तो आपको ध्यान रखना है ये liver के केस में सबसे ज्यादा होता है। और liver का जो केस, liver जब कमजोर होता है या liver वीक होता है तो ये सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकता है। आठवां संकेत होता है मेल ब्रेस्ट का एनलार्जमेंट। आपने देखा होगा कई ऐसे लोग होते हैं, कई ऐसे मेल्स पुरुष होते हैं जिनके ब्रेस्ट का जो डेवलपमेंट होता है ज्यादा हो जाता है और फैट बढ़ जाता है। नॉन अल्कोहलिक फैटी liver के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें ये सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि एस्ट्रोजन लेवल बढ़ जाता है और टेस्टोस्टेरोन लेवल कम हो जाता है, जिसकी वजह से ये दिक्कत होती है। और ये liver के केसेस में भी liver जब वीक होता है, कमजोर होता है, तब भी ये देखने को मिलता है। नौवां संकेत होता है नाखूनों का पीला पड़ना। आपने देखा होगा नाखून अगर पीले पड़ते हैं, आंखें अगर पीली पड़ती हैं, तो एक ऐसे संकेत हैं कुछ जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि liver डैमेज हो रहा है और आपको जॉन्डिस या पीलिया की शिकायत हो रही है। तो आपको ध्यान रखना है, ये संकेत अगर आपको मिलते हैं तो अपने नजदीकी डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करिए। दसवां और लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट संकेत होता है पेशाब का रंग पीला होना। अगर लगातार कंटिन्यूअसली पेशाब का रंग पीला आ रहा है, अच्छी क्वांटिटी में पानी पीते हैं, 4 से 5 लीटर पानी पीते हैं, 3 से 4 लीटर पानी पीते हैं, उसके बावजूद भी आपके पेशाब का रंग अगर पीला आता है तो कंसल्ट करिए अपने डॉक्टर से और समझिए कि कहीं liver हमारा कमजोर तो नहीं है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने 10 ऐसे संकेत समझे जो liver खराब होने से पहले हमें लगभग लगभग मिलते हैं। कई पेशेंट्स में ये सिम्टम्स एक्यूरेटली मिलते हैं और कई पेशेंट्स में ये सिम्टम्स कोई एक मिलेगा, कोई दो मिलेंगे, कहीं एक मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा, ये भी हो सकता है। अब अगर हम बात करें कि liver को कैसे बचा सकते हैं, हेल्दी कैसे रख सकते हैं, देखिए सबसे पहली चीज है फैट को अपनी डाइट से हटाना। जो ओवर फैट ईट करते हैं, जो लोग ज्यादा फैटी चीजें खाते हैं, बाहर की चीजें खाते हैं, ऑयली चीजें खाते हैं, उनके लिए सबसे ज्यादा डैमेज हो सकता है, वो liver को सबसे ज्यादा डैमेज करते हैं। दूसरी चीज है अल्कोहल लेना। जो ज्यादा अल्कोहल लेते हैं लोग, उससे भी liver डैमेज होता है, उससे भी liver की कई सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती हैं। और तीसरी और लास्ट इंपॉर्टेंट एक ऐसी हैबिट जो liver को डैमेज करती है वो है फिजिकल एक्टिविटी का कम होना। अगर आपकी फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल भी नहीं है तो liver डैमेज हो सकता है, इवन आपके शरीर के अंदर कई सारी बीमारियां आ सकती हैं, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा कुछ और भी चीजें हैं। अगर हम बात करें कि liver को हेल्दी कैसे रख सकते हैं, liver को हेल्दी रखने का सबसे बढ़िया उपाय है एक्सरसाइज जरूर करिए, वॉकिंग करिए, या आपको जो भी एक्सरसाइज करनी है वो डेली एक्सरसाइज करिए, हेल्दी खाना खाइए, ताजे फल फ्रूट्स खाइए। और होम्योपैथी में एक सबसे बढ़िया मेडिसिन आता है कालमेघ। कालमेघ 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को आप इसका सिरप पीजिए। जिनका भी liver कमजोर है उनका liver मजबूत होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर किसी पेशेंट को liver से रिलेटेड प्रॉब्लम है, liver वीक है, अगर किसी का liver कमजोर है तो होम्योपैथी का कालमेघ सिरप बहुत इंपॉर्टेंट होता है। 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को मरीज को आप दे सकते हैं। इसके अलावा दूसरा सिरप है जॉइंडिला। जॉइंडिला एक बहुत ही बढ़िया अच्छी मेडिसिन के साथ कॉम्बिनेशन के साथ आपको ये सिरप मिलता है। इसके इसके अंदर कई सारी ऐसी दवाइयां हैं जो liver को हेल्दी रखने में और पीलिया की प्रॉब्लम को जड़ से ठीक करने में मदद करता है। जॉइंडिला को भी आप 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को आप मरीज को दे सकते हैं और अपने liver को हेल्दी रख सकते हैं। दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मैं फिर मिलता हूं इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और ट्रस्टेड वीडियो में। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैं फिर मिलूंगा, तब तक के लिए आशा करता हूं आप स्वस्थ रहेंगे, मस्त रहेंगे और मुस्कुराते रहेंगे। नमस्कार, जय हिंद।